और अजित राठी हमारे साथ देहरादून से जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के साथ और बातचीत के लिए। अजित, बहुत बड़ा नुकसान उत्तराखंड सरकार को हुआ है क्योंकि प्रकाश पंत जैसे विद्वान नेता और सरल स्वभाव के नेता, जिसे विपक्ष भी काफी ज्यादा सम्मान करता था, काफी ज्यादा रिस्पेक्ट करता था, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है उनके निधन से।
हाँ देखिए दीपिका, प्रकाश पंत यहाँ एक ऐसे राजनीतिक थे जिनकी राजनीति में ईर्ष्या, झूठ, फरेब ये सब चीज़ें नहीं थी और वो शालीन होने के साथ हर अपनी हर बात को अंडरटोन में कहते थे, कभी वो जोर से नहीं बोलते थे, कभी नाराज़ नहीं होते थे। और विधानसभा में ऐसे कितने मौके आए, गिनना भी मुश्किल है, कितने मौके आए जब उन्होंने अपनी सरकार को बचाने का काम किया। क्योंकि विधानसभा के भीतर जिस तरह की लड़ाई होती है उसमें देखा जाता है कि भाई यहाँ इसके इसके संसदीय कार्य का कौशल किसके पास है, कौन सरकार की इज्जत बचा सकता है, ट्रेजरी बेंच क्या कर सकती है। तो प्रकाश पंत ने वो पार्लियामेंट्री अफेयर का जो उनका काम था वो बखूबी निभाया। और बहुत कम लोग जानते हैं कि उन्होंने कई किताबें लिखी, यात्रा के वर्णन लिखे, आदि बद्री केदार गए और एक थी कुसुम एक किताब लिखी। और उनका कवि हृदय था एक तरह से, और वो लिखते थे कि सूर्य हूँ मैं हर एक पल जला हूँ सदा, चांद बनकर रात में भी चला हूँ सदा। मतलब वो हर व्यक्ति के हर पल साथ रहने की बात अपनी पंक्तियों में करते थे। और प्रकाश पंत की पार्थिव शरीर को लाने की जो सूचना अभी प्राप्त हुई है वो शनिवार को यूएसए से उनका पार्थिव शरीर देहरादून पहुंचेगा और यहाँ दर्शनों के लिए रखा जाएगा, फिर विशेष यान से उसको पिथौरागढ़ उनके गृह जनपद में उनका अंतिम संस्कार होना है। प्रकाश पंत की कमी इस सरकार को, इस उत्तराखंड को, सामाजिक और राजनीतिक तमाम तरह के जो भी अपने यहाँ वर्ग हैं उनको हमेशा खलेगी। प्रकाश पंत एक ऐसे शख्सियत थे जो आसान्वित रहते थे, लोगों को निराश नहीं होने की प्रेरणा देते थे और वो कहते थे नहीं, हमें उम्मीद रखनी चाहिए, हर काम होगा, हर समस्या का समाधान होगा। राज्य आंदोलन से के समय से वो अपने उत्तराखंड के लिए लड़ते रहे, आंदोलन करते रहे और यही एक उनकी शालीनता थी, उनका व्यवहार था, उनका स्वभाव था, उनके भीतर जो छुपे हुए गुण थे वो ये एक सफलता का घटनाक्रम 2000 में हुआ जब राज्य बना, तो इन्हीं गुणों के चलते और उनके शालीन स्वभाव के चलते, उनके उनकी जो नॉलेज होने के चलते उनको पहला विधानसभा अध्यक्ष बनाया गया। देखिए दीपिका, जीवन मृत्यु अपनी जगह है और पढ़े लिखे लोग इस दुनिया में बहुत होते हैं, लेकिन विजनरी लोगों की संख्या बहुत कम है। उत्तराखंड से एक विजनरी पॉलिटिशियन चला गया है और इसका इसकी जो अपूर्णीय क्षति है ये उत्तराखंड सरकार को झेलनी पड़ेगी, उत्तराखंड राज्य को झेलनी पड़ेगी। जो जिसका बहुत ही व्यापक दृष्टिकोण हो, बहुत व्यापक सोचने का दायरा हो, बहुत व्यापक सोच के साथ विकास की, राज्य के कल्याण की बात करता हो, एक ऐसा विजनरी नेता उत्तराखंड से चला गया जिसकी कमी देखिए मीडिया हाउसेज से लेकर के पॉलिटिकल कॉरिडोर में सब तक महसूस की जा रही है। एक भी विपक्ष या पक्ष का कोई नेता आज तक ऐसा नहीं हुआ कि जिन्होंने उन पर किसी तरह का भेदभाव, किसी तरह के भ्रष्टाचार, किसी तरह के खराब आचरण का आरोप लगाया हो।
जी
तो ये प्रकाश पंत की अपनी शख्सियत थी, प्रकाश पंत की अपनी आम ख्याति इतनी अच्छी थी कि उनको लोग कुछ भी कहने से पहले दस बार सोचते थे और यही कारण है कि आज उनकी कमी खल रही है। अब जब तक उनका अंत, उनके शरीर को अंतिम अग्नि नहीं दी जाती, जब तक उनका अंतिम संस्कार नहीं होता, तो ये पूरा उत्तराखंड राज्य शोक में इसी तरह डूबा रहेगा, गमजदा रहेगा और प्रकाश पंत की याद हमेशा यहाँ के लोगों के लिए हीरो ले लेती रहेगी।
बिल्कुल अजित, और उनकी कमी हमेशा खलेगी, क्योंकि ऐसे व्यक्ति का चले जाना, ऐसे व्यक्ति को खो देना, इसका मतलब ये होता है कि ऐसी एक अच्छी सोच को खो देना होता है।
जी
और यही सबसे बड़ी बात है और महत्वपूर्ण बात है कि आप अपने साथ कुछ भी नहीं लेके जाते, जो भी आपका व्यवहार है वही लोग आपको आपके बारे में सोचते हैं और याद करते हैं। फिलहाल उनके पार्थिव शरीर की हम बात करें तो शनिवार को उनके पार्थिव शरीर को लाया जाएगा, इस पर क्या अधिक जानकारी आपके पास?
देखिए, अभी एकदम समय तो बिल्कुल तय नहीं, लेकिन दोपहर के समय किसी समय देहरादून उनका पार्थिव शरीर पहुंचेगा और उसके बाद यहाँ जनता के दर्शन के लिए उनको थोड़ी देर के लिए रखा जाएगा और उसके तत्काल बाद विशेष यान से पिथौरागढ़, जो उनका गृह जनपद है, जहाँ उनका पैतृक गांव है, जहाँ उनका पुराना घर है, वहाँ उनका अंतिम संस्कार उसी जिले में, उसी गृह जनपद में किया जाएगा। उसके लिए पहले ही आज का राजकीय अवकाश और तीन दिन का राजकीय शोक घोषित कर दिया गया है। पूरी सशस्त्र सलामी के साथ उनके उनके अंतिम विदाई उनको दी जाएगी और ये जो भावभीनी श्रद्धांजलि और विनम्र श्रद्धांजलि का दौर जारी है, ये भी मुझे लगता है चलेगा, क्योंकि प्रकाश पंत के लोग बहुत कायल हैं, उनके बहुत अनुयायी हैं उत्तराखंड में, उनके बहुत फॉलोअर हैं, तो जो उनको लंबे समय तक याद रखेंगे। और ऐसा भी हो सकता है कि राजनीति से कोई दूसरा प्रकाश पंत निकले, हालांकि अभी इन हालात में मुझे मुश्किल लगता है दूसरा प्रकाश पंत तैयार हो और वो भी प्रकाश पंत बनकर दिखाए, क्योंकि प्रकाश पंत बिल्कुल एक अलग तरह की शख्सियत थे। उनको उनका काम करने का ढंग, उनका आचरण, उनका व्यवहार, उनकी राजनीति बिल्कुल बहुत ही सौम्य थी और वो एक सौम्य स्वभाव के मालिक थे। इसीलिए अब माना जा रहा है कि आ, माना नहीं जा रहा है कि ये ये लगभग तय है कि शनिवार को उनका उनका अंतिम संस्कार पिथौरागढ़ में उनके गृह जनपद में होगा। जी दीपिका।
बिल्कुल अजित, और अगर हम बात कर रहे हैं लगातार उनके सरल स्वभाव की बात करें और विपक्ष के नेता भी उनकी काफ़ी ज़्यादा तारीफ कर रहे हैं और सम्मान भी कर रहे हैं, जैसे कि उनके स्वभाव को लेकर के हम चर्चा कर रहे हैं इस वक्त, यही व्यक्ति कमाता है और साथ ही जिस तरीके से उत्तराखंड सरकार में बहुत बड़ा योगदान उनका रहा है उत्तराखंड के विकास के लिए, ये भी काफ़ी ज़्यादा पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है।
हाँ देखिए दीपिका, मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। उनकी एक बहुत बड़ी खूबी थी, जब वो विधानसभा में बोलने के लिए उठते थे, जब वो संसदीय कार्यमंत्री होते थे, तो जो नए विधायक चुनकर आते थे उनको वो बहुत संरक्षण देते थे, उनको सिखाते थे और उनको आगे बढ़ने की प्रेरणा देते थे। ऐसा नहीं था कि वो अपनी वरिष्ठता किसी जूनियर विधायक पर कभी वो थोपते रहे हों। ऐसा उन्होंने कभी नहीं किया कि जो पहली बार सदन में चुनकर विधायक आया है उसको बोलने से रोका हो। एज ए संसदीय कार्यमंत्री वो एक वो एक प्लेटफार्म तैयार करते थे जिस पर नए सदस्य चलकर आगे बढ़ते थे, उन्हें प्रेरणा देते थे, उनको संसदीय कार्यों की बारीकियां समझाते थे और सदन के अलग अपने कार्यालय में भी वो लोगों को समझाते थे कि भाई ये तकनीकी चीज़ है, ये बहुत वैधानिक चीज़ है, ये संवैधानिक चीज़ है, ये ये विधानसभा की जो कार्य संचालन नियमावली है इसके विपरीत है, आप इस सूचना को इस आर्टिकल के तहत नहीं दे सकते, ये नियम 310 की नहीं है, नियम तीन सौ अट्ठावन की है, ये तीन ये नियम अड़तीस की है, ये बत्तीस की है। वो बहुत बारीकी उससे लोगों को समझाते थे। उनका काम होता था कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान अर्जित करें। और दीपिका, जैसे मैंने अभी तुम्हें बताया कि पढ़े लिखे लोग बहुत हो सकते हैं, विजनरी लोग बहुत कम होते हैं, विजन बहुत व्यापक होता है और नॉलेज बहुत छोटी हो जाती है। तो प्रकाश पंत उत्तराखंड की राजनीति में विजनरी नेता थे, उनका दृष्टिकोण बहुत ही विस्तृत और बहुत व्यापक था और उनकी इस राज्य को इस समय बहुत ज़रूरत थी, बहुत उम्मीदों के साथ वो राजनीति में आए थे। और हमेशा उनकी एक खास बात मैं आपको और बताता हूँ, वो हमेशा मुख्यमंत्री पद के दावेदार रहे, लेकिन मुख्यमंत्री नहीं बन पाए और कई बार तो मुख्यमंत्री की कुर्सी उनके बिल्कुल पास से एकदम फिसल कर चली गई। लेकिन उनके चेहरे पर कभी घृणा के भाव, कभी नफरत, कभी ऐसी चीज़ नहीं होती थी। जो लोग उनके कंपटीटर थे, जो मुख्यमंत्री बने, उनकी कैबिनेट में भी बनकर, एक मंत्री बनकर उन्होंने बहुत सहज और सरल भाव से उनके साथ काम किया और सरकार को हमेशा वो शेल्टर देते, सरकार को आगे बढ़ाने का काम करते थे। कभी उनकी राजनीति में नफरत, झूठ, फरेब, घृणा, ये सब चीज़ें उनके जो राजनीतिक जीवन था उसमें शामिल नहीं थी। और मैं एक बात और आपको बता देना चाहता हूं कि प्रकाश पंत दूसरी बार संसदीय कार्य मंत्री थे। सरकार भी जानती थी कि संसदीय कार्य मंत्री बनना, संसदीय कार्य मंत्रालय को देखना एक बहुत ही टिपिकल, बहुत ही तकनीकी काम होता है और हर मिनिस्टर को संसदीय कार्य मंत्री नहीं बनाया जा सकता, इसलिए दूसरी बार वो संसदीय कार्य मंत्री थे। जी दीपिका।
बिल्कुल, और सरल स्वभाव के व्यक्ति और साथ ही छल कपट से कोसों दूर ऐसे ऐसी शख्सियत है प्रकाश पंत। बहुत शुक्रिया आपका अजित इस जानकारी के लिए और बातचीत के लिए।